ओम शांति। आज हम मीठे बाबा की 30 जनवरी 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा, आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, अब तुम्हारी सुनवाई होती है। बाप तुम्हें दुख से निकाल सुख में ले जाते हैं। अभी तुम अपनी वानप्रस्थ अवस्था में हो, वापस घर जाना है। तो बाबा कहते हैं, इतने समय से द्वापर युग से अर्जियां डालते रहे, अब सुनवाई होती है। और अर्जी क्या डाली? दुख से छुड़ाओ, सुख में ले जाओ। तो बाबा अब सुखधाम बनाकर हमें सुख में लेकर जा रहे हैं। और बाबा कहते तुम सबकी अभी वानप्रस्थ अवस्था है, अब घर जाना है। अब शरीर की आयु को मत देखो, अब देखो कि आत्मा अपनी दीर्घायु में है, अपनी वानप्रस्थ अवस्था में है और अब लक्ष्य है घर जाने का। प्रश्न है, सदा योगयुक्त रहने तथा श्रीमत पर चलने की आज्ञा बार बार हर बच्चे को क्यों मिलती है? बाबा रोज अटेंशन खिंचवाते हैं, योगी बनो, श्रीमत पर चलो। कई बार संकल्प उठता है, बाबा बार बार क्यों कहते हैं? तो बाबा कहते हैं क्योंकि अभी अंतिम विनाश का दृश्य सामने है। बाबा कहते हैं कई बार बच्चों को ऐसा लगता है कि अभी जितना योग कर रहे हैं, श्रीमत पर चल रहे हैं, उस आधार से जीवन की गाड़ी ठीक चल रही है। लेकिन बाबा कहते हैं ये जो बाबा की श्रीमत है कि योगी बनो और कदम कदम पुण्य का खाता जमा करो, ये क्यों देते हैं बाबा? इस समय के लिए नहीं, अंतिम विनाश के सीन को देखकर कि जब वो सीन आए तो इतनी अवस्था बच्चों की तैयार हो जाए। करोड़ों मनुष्य मरेंगे, नेचुरल कैलामिटीज होंगी, उस समय स्थिति एक रस रहे।
सब दृश्य देखते भी, ऐसा नहीं कि उस समय देखेंगे नहीं, बेहोश हो जाएंगे, आंखों के सामने सारे सीन चले, लेकिन देखते भी मिरुआ मौत मलूक का शिकार। जैसे जब शिकारी शिकार करता है तो शिकार के लिए तो मौत होती है, लेकिन शिकारी के लिए शिकार होता है। ऐसे हर एक को तो ऐसा अनुभव हो विनाश हो रहा है, लेकिन हमें अनुभव हो कि हम तो घर जा रहे हैं और नई दुनिया में आने के लिए ये प्रकृति की सफाई हो रही है। ऐसा अनुभव हो, उसके लिए योग युक्त बनना पड़े, वरना क्या है, ऐसे विनाश की सीन का जैसे प्रभाव पड़ जाएगा स्थिति पर। श्रीमत पर चलने वाले योगी बच्चे ही मौज में रहेंगे, क्योंकि श्रीमत का बल और योग का बल जो जमा किया है वो अवस्था को हिलने डुलने नहीं देगा। उनकी बुद्धि में रहेगा कि हम तो पुराना शरीर छोड़ अपने स्वीट होम में जाएंगे। उनको ऐसा नहीं लगेगा विनाश हो रहा है, लगेगा पुराना चोला छोड़ हम तो स्वीट होम जा रहे हैं, और स्वीट होम का तो नाम ही स्वीट है, तो वहाँ जाने में तो खुशी होगी ना। ओम शांति। सभी ने ओम शांति कहा बाबा को। हाँ बाबा ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों से रूह रिहान करते हैं अथवा रूहों को समझाते हैं, तो रूहानी बाप रूहों से रूह की बातें करते हैं, रूह रिहान करते हैं, समझाते हैं, क्योंकि रूहों ने भक्ति मार्ग में बहुत याद किया है, तो अब सुनवाई करने बाबा आए हैं। सब आशिक हैं एक माशूक के, वो भी आधा कल्प आशिक रहे हैं। उस माशूक शिव बाबा का चित्र बना हुआ है, उनको बैठ पूजते हैं। अब चित्र भी पूरा एक्यूरेट नहीं बना, लेकिन शिव ज्योतिर्लिंगम के रूप में पूजते हैं। उनसे क्या मांगना चाहते हैं वो पता नहीं है, है ना, क्योंकि यथार्थ ज्ञान ना होने के कारण ये भी नहीं मालूम कि बाबा क्या देते हैं। अल्पकाल की ही कुछ न कुछ सैल्वेशन मांगते रहते हैं, गाड़ी, बंगला, है ना, या नौकरी या स्वास्थ्य। लेकिन बाबा कहते हैं क्या वास्तव में चाहिए, सुख कैसे मिलेगा, सुख क्या है वो भी नहीं जानते।
पूजते तो सब है, शंकराचार्य भी पूजा करते हैं, सब उनको बड़ा समझते हैं, चाहे धर्मात्मा हो महात्मा हो, हर एक परमात्मा को तो पूजते हैं। भल धर्म स्थापक हैं, परंतु वो भी पुनर्जन्म लेते लेते नीचे उतरते हैं। बाबा कहते धर्म स्थापक है ना, चाहे क्राइस्ट हुए बुद्ध हुए, वो भी जब पहले पहले आते तो धर्म स्थापना का कार्य करते, लेकिन उनका पार्ट भी फिर पुनर्जन्म लेकर नीचे उतरने का है। अभी सब पिछाड़ी के जन्म में आकर पहुंचे हैं। सब माना आदि में आने वाले, दैवी कुल में आने वाले, द्वापर युग से जो धर्म पिताएं आए वो भी, बाद में जो महात्माएं आए वो भी, और बाकी भी सर्व आत्माएं सब पुनर्जन्म लेते लेते पिछाड़ी में पहुंचे हैं। बाबा कहते हैं तुम छोटे बड़े सबकी वानप्रस्थ अवस्था है, अभी सबका अंतिम जन्म है। मैं तुम सबको वापस ले जाता हूँ। वापस तो बाबा सर्व आत्माओं को लेकर जाएंगे, चाहे दैवी कुल की हो चाहे बाद में आने वाली हो। मुझे बुलाते ही हैं कि पतित दुनिया में आओ, क्योंकि बाबा का कर्तव्य ही पतित पावन का है। कितना रिगार्ड रखते हैं <laughs> पतित दुनिया पराए राज्य में आओ। हाँ, बाबा भी आज जैसे <laughs> हंसी कुड़ी कर रहे हैं, रिगार्ड रखते हैं तो इनविटेशन भी कहाँ देते हैं, पतित दुनिया में पराए राज्य में आओ। ज़रूर दुखी होंगे तब तो बुलाएंगे ना, सुख में तो भूल जाते हैं बच्चे। गाया जाता है दुख हरता सुख करता, तो ज़रूर छी छी पुरानी दुनिया पुराने शरीर में आना पड़े, क्योंकि पुराने में ही दुख है, तो दुख हरता सुख करता कब आएंगे? पुरानी दुनिया पुराने शरीर में, वो भी तमो प्रधान शरीर में, है ना। तमो भी नहीं, तमो प्रधान, जब बिल्कुल पुराने ते पुराना हो जाता। सतो प्रधान दुनिया में मुझे कोई याद भी नहीं करता। हाँ, बाबा आज जैसे बच्चों को है ना याद दिला रहे हैं कि दो युग तुम मुझे भूल जाते हो। ड्रामा अनुसार सबको मैं सुखी बना लेता हूँ ना। बाबा आते हैं तो बाबा है ही पतित पावन, दुख हरता सुख करता, तो बाबा के आने से हम सुखी पावन बन जाते हैं।
बुद्धि से काम लेना है कि सतयुग में ज़रूर आदि सनातन देवी देवता धर्म होगा, और सत्संगों में तो सिर्फ शास्त्र पढ़ते पढ़ते नीचे उतरते जाते हैं, है ना। भागवत पढ़ते हैं, पुराण पढ़ते हैं, श्री कृष्ण के समय की बात पढ़ते हैं, लेकिन बुद्धि में नहीं आता कि सतयुग में ऐसे कृष्णपुरी होती, ऐसे विष्णु का राज्य होता, ऐसे श्री लक्ष्मी नारायण आठ गद्दियों पर राज्य करते। ये सब बुद्धि से काम लेना होता है कि कभी तो संपूर्ण सुख का राज्य भी होगा। दलदल में पड़ने वाले दुखी होते हैं, है ना। और चाहे विकार है चाहे भक्ति है, दलदल है, है ना, क्योंकि जितना अंदर जाते डूबते भी जाते और खींचते भी जाते। ये है ही दुख धाम, वो है सुख धाम। बाप कितना सहज करके समझाते हैं, क्योंकि बेचारी अबलाएं कुछ भी नहीं जानती हैं, है ना। हम बच्चे तो कुछ भी नहीं जानते थे, ना स्व के बारे में, ना बाबा के बारे में, ना अपने आदि मध्य अंत की कोई बात जानते थे, ना विकारों को पहचानते थे। कोई को भी ये पता नहीं है कि फिर वापस भी जाना है या सदैव पुनर्जन्म लेते ही रहना है। कोई को भी ये बाबा कहते अभी तो सब धर्म वाले हैं, है ना। तो जो गीता के दिए वचनों अनुसार अनेक धर्मों का विनाश तो तभी होगा ना जब सब धर्म आ जाए। तो अभी कलयुग अंत में सब धर्म आकर यहाँ पहुँचे हैं। पहले पहले जब स्वर्ग था तो एक ही धर्म था। सारा चक्र तुम्हारी बुद्धि में है, है ना। हमारी बुद्धि जैसे बाबा ने दिव्य बुद्धि बना दी, त्रिकालदर्शी त्रिलोकीनाथ बना दिया। अब हमारी बुद्धि में सब कुछ आ गया, तीनों लोक भी और सृष्टि का आदि मध्य अंत भी। कोई और की बुद्धि में ये बातें रह ना सके। वो तो कल्प की आयु ही लाखों वर्ष कह देते हैं। इसको कहा जाता है घोर अंधियारा, है ना। जब एक्टर ड्रामा के आदि मध्य अंत को ही ना जाने, अपने पार्ट को ही ना जाने, तो इसको कहते हैं घोर अंधियारा। ज्ञान है घोर सोचरा। अभी तुम बच्चों की बुद्धि में रोशनी है। तुम कोई मंदिर आदि में जाएंगे तो तुम कहेंगे हम शिव बाबा के पास जाते हैं, क्योंकि तुम्हें तो उस चित्र के पीछे जो चैतन्य है उसका परिचय मिल गया है। ये लक्ष्मी नारायण हम बनते हैं, तो अब समझ में आ गया है ये तो हमारे ही संपूर्ण स्वरूप का चित्र है। ये बातें और सत्संगों में नहीं होती, और कहीं ये बात नहीं होगी कि हम ये हमारा चित्र है, हम लक्ष्मी नारायण बन रहे हैं।
वो सब है भक्ति मार्ग की बातें, है ना। वहाँ तो कर्म कांड, रस्म रिवाज, तीर्थ तीर्थ, है ना, या कथा सुनना, शास्त्र पढ़ना, उपवास करना, यज्ञ जप तप करना, वो विधि अलग है। और यहाँ तो स्मृति से समर्थी स्वरूप बनना, योगी बनना, पवित्र बनना, श्रीमत पर चलना, ये मार्ग अलग है। रूहानी सेवा करना, ये मार्ग अलग है। अभी तुम रचता और रचना के आदि मध्य अंत को जानते हो। ऋषि मुनि आदि कहते थे हम नहीं जानते हैं, कहते थे ना नेति नेति। तुम भी पहले नहीं जानते थे। इस समय सारे विश्व में भक्ति है, सारे विश्व में अनेक धर्मों के रूप में भी भक्ति ही चलती है। कर्मकांड, रस्म रिवाज, वो भी जिस्मानी है ना, उसमें कोई आत्मा के मन बुद्धि की बात कुछ नहीं होती, कोई धारणा की बात नहीं होती। ये पुरानी दुनिया है, कितने ढेर मनुष्य हैं। सतयुग नई दुनिया में तो एक ही अद्वैत धर्म था। बाबा कहते धर्म भी अद्वैत था, राज्य भी अद्वैत था और धर्म भी अद्वैत था, एक धर्म एक राज्य। फिर होता है द्वैत धर्म, कहाँ से? द्वापर युग से। अनेक धर्मों में तालियां बजती हैं। जब द्वैत हो तब दैत्य प्रवेश करे, तब क्रोध आए। सबकी एक दो में खिटखिट है। ड्रामा अनुसार उन्हों की पॉलिसी ही ऐसी है, है ना, क्योंकि अंतर है, मूल अंतर मान्यताओं में है तो फिर खिटखिट होती है। किसको भी अलग करते हैं तो लड़ाई होती है, पार्टीशन होते हैं, डिवाइड एंड रूल, है ना, कहते हैं डिवाइड एंड रूल, है ना, फूट डालो राज्य करो। तो अलग-अलग करेंगे। व्यक्ति क्या चाहता है कि सब एक हो जाए, मनुष्य नहीं चाहता। मनुष्य चाहता है अलग-अलग हो तो पार्टीशन हो तो हम राज्य करें। मनुष्य बाप को ना जानने के कारण पत्थर बुद्धि बन पड़े हैं, है ना। इसीलिए आपस में कोई लड़ाता है तो फिर उसकी बातों में आकर हम भी धर्म भेद, भाषा भेद और सब भेदों में पढ़कर, राज्य भेद में पढ़कर और फिर पत्थर बुद्धि हो अपना ही, जैसे लड़ाई कर अपने ही कर्म की गति खराब करते हैं। इस समय बाप समझाते हैं देवी देवता धर्म ही प्राय लोप हो गया है, है ना। देवी देवता धर्म में एक भाषा, एक राज्य, एक कुल, एक मत थी, एक धर्म था, है ना, एकता थी, तो वो धर्म ही लोप हो गया। एक भी नहीं जिसको पता हो कि इनों का भी राज्य था, न धर्म का पता कि कैसे संपूर्ण प्योरिटी थी, संपूर्ण निर्विकारी थे, न ये पता कि एक राज्य था, एक विश्व महाराजन, एक विश्व महारानी।
तुम अभी समझते हो हम देवता बन रहे हैं, अभी तुम समझते हो, तुम्हें जैसे अपना भविष्य सीरत सूरत एकदम स्पष्ट दिखाई देती है। शिव बाबा अभी हमारा ओबीडियंट सर्वेंट बना है। कौन आए हैं सेवा पर? स्वयं भगवान। बड़े आदमी हमेशा चिट्ठी लिखते हैं तो नीचे लिखते हैं ओबीडियंट सर्वेंट, क्योंकि बड़े आदमी को झुकने में कोई तकलीफ नहीं होती है ना। तो बाबा कहते बड़े आदमी पहले लिखते थे, आजकल तो नहीं लिखते ना, क्योंकि कोई बड़े आदमी रहे नहीं। पहले लिखे लिखते थे योर ओबीडियंट सर्वेंट। बाप भी कहते हैं हम ओबीडियंट सर्वेंट हैं, तो दादा भी कहते हैं हम ओबीडियंट सर्वेंट हैं, है ना। शिव बाबा भी कहते हैं, ब्रह्मा बाबा भी कहते हैं कि हम ओबीडियंट सर्वेंट हैं, क्योंकि ऊंचे ते ऊंचे बाबा और ब्रह्मा बाबा भी ऊंचा। हम फिर पाँच हजार वर्ष के बाद हर कल्प के पुरुषोत्तम संगम युग में आता हूँ, बच्चों की आकर सेवा करता हूँ। मुझे कहते हैं दूर देश के रहने वाला आए देश पर आए। इनका भी अर्थ नहीं जानते, दुनिया नहीं जानती कि दूर देश किसको कहते हैं, कहाँ से कब आते हैं, कौन आते हैं पराए देश में। इतने शास्त्र आदि पढ़ते हैं परंतु अर्थ नहीं समझते। बाप आकर सब वेदों शास्त्रों का सार समझाते हैं। हर धर्म ग्रंथ का, वेद शास्त्र का जो तंत्र है कि करना क्या है, बनना क्या है, वो बाबा समझाते हैं। तुम बच्चे जानते हो कि इस समय रावण राज्य है, है ना। हर आत्मा, प्रकृति के पांचों तत्व सब कुछ दुखदाई हो गए। मनुष्य पतित बनते जाते हैं। ये भी ड्रामा बना हुआ है। तुम बच्चों को दोज़ख से निकाल बहिश्त में ले जाते हैं। कहाँ ये नर्क और कहाँ स्वर्ग। उनको ही गार्डन ऑफ अल्लाह कहते हैं। कलयुग में है कांटों का जंगल, संगम युग पर फूलों का बगीचा बन रहा है, है ना। तो बाबा देखो कैसे हमें कांटे से फूल बनाते हैं, और फूल में किस चीज़ की खुशबू है? पवित्रता। फिर वहाँ सतयुग में तुम सदा सुखी रहते हो। अभी तो हम थोड़े से फूल हैं, फिर सतयुग तो पूरा फूलों का बगीचा हो जाएगा, फूल ही फूल होंगे, सारे कांटे खत्म हो जाएंगे। तो बाबा कहते वहाँ तो सदा सुख हो जाता, एवर हेल्दी एवर वेल्दी बन जाते हो, है ना। सोचो हेल्थ वेल्थ और हैप्पीनेस, वो भी पूरी इक्कीस जन्म, जो कभी खुटेगी नहीं, कभी कम नहीं होगी। आधा कल्प सुख फिर आधा कल्प दुख, ये चक्र फिरता ही रहता है, इनकी एंड होती नहीं है ना, क्योंकि फिर फिर पुनरावृत्ति हो जाती।
सबसे बड़ा बाप आते हैं, सबको शांतिधाम सुखधाम में ले जाते हैं। तुम जब सुख धाम में जाते हो तो बाकी सब शांति धाम में रहते हैं। आधा कल्प है सुख, आधा कल्प है दुख। उनमें भी सुख जास्ती है। बाबा कहते हैं हम बच्चे जो आधा कल्प सुख देखते हैं, ऐसा नहीं द्वापर में एकदम घोर दुख देखते हैं, दुख धाम नहीं बनता, फिर तीन चौथाई सुख ही कहेंगे। जास्ती सुख देखते हैं, अगर आधा हो तो आधा होता तो टेस्ट क्या आएगी। भक्ति मार्ग में भी बहुत धनवान थे, है ना। द्वापर युग में भी भक्ति प्रारंभ हुई तब भी बहुत धनवान थे, धनवान थे तभी तो इतने बड़े बड़े मंदिर बनवाए ना। अभी तुमको याद आता है कि हम कितने धनवान थे, बहुत धनवान। जब दिवाला मारते हैं ना तो याद आता है कि हमारे पास क्या क्या था, कितना धन था। तो अभी इसीलिए अंदर ऐसा लगता है कि अभी कुछ नहीं है, है ना। वैसे तो दुनिया के हिसाब से सब कुछ है, लेकिन लगेगा कि हम तो जैसे दिवाला मारे हुए हैं। ये महसूसता क्यों आती? क्योंकि बहुत धनवान थे। बाप समझाते हैं भारत साहूकार था, पैराडाइज था, अब देखो कितना गरीब है। गरीबों पर ही रहम पड़ता है। तो जब रहम, जब गरीब हो जाता यही भारत, तो फिर रहम दिल बाप आकर फिर साहूकार बनाते। अब एकदम कंगाल बन पड़े, भीख मांग रहे हैं, है ना। आजकल तो फॉरेन एड और ये फैंसी नाम रखते हैं, लेकिन है तो भीख ही। जो सॉल्वेंट थे अब इनसॉल्वेंट बन पड़े हैं, कंगाल हो गए। जो मालामाल थे, जिनके सर्व भंडारे भरपूर थे। ये भी नाटक है, ये भी ड्रामा का पार्ट है। बाकी जो भी धर्म आते हैं वो बाई प्लॉट है, वो तो बीच में आते हैं ना, वो तो जैसे साइड में है। मेन प्लॉट तो हम हमारा है भारतवासियों का, जो आदि से अंत तक हीरो पार्ट बजाते हैं। कितने धर्म के मनुष्य वृद्धि को पाते रहते हैं। भारतवासियों के ही चौरासी जन्म हैं, आदि से अंत तक तो भारतवासियों का ही पार्ट रहता है। एक बच्चे ने और धर्मों का हिसाब किताब निकाल कर भेजा था, है ना, कि इस्लामी जब आए तो फिर कितने धर्म होंगे, बौद्धियों के कितने, परंतु जास्ती इन बातों में जाने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि मूल बात तो है अभी संस्कार परिवर्तन कर नए संसार के लायक बनना, है ना, योगी बनना, पवित्र बनना, दैवी गुण संपन्न बनना, राजधानी बनाना।
ये भी वेस्ट ऑफ टाइम हुआ। इतना समय अगर बाप की याद में रहते तो कमाई होती। अपनी तो मुख्य बात है कि हम पूरा पुरुषार्थ कर विश्व का मालिक बने। हमारी मुख्य बात ये है। बाप कहते तुम ही सतो प्रधान थे, तुम ही तमो प्रधान बने हो। चौरासी जन्म भी तुमने लिए हैं, अब फिर वापस चलना है, बाप से वर्षा लेना है। बाबा कहते मैं तो आया हूँ वर्षा देने, बस तुम ये एक जन्म, बाकी सब चक्कर टक्कर छोड़ मुझसे वर्षा ले लो। तुमने आधा कल्प बाप को याद किया है ना, याद करो द्वापर युग से कितना भटके। अब बाप आए हैं तो तुम्हारी सुनवाई होती है। बाप फिर से तुमको सुख धाम में ले जाते हैं। भारत के उत्थान और पतन की भी जैसे कहानी है, है ना, ये भी एक कहानी है जिसमें आधे समय उत्थान और आधा पतन होता है। अब ये है पतित दुनिया, संबंध भी पुराना है, अब फिर से नए संबंध में चलना है। संबंध भी पुराने हो गए, पतित हो गए, हर संबंध में भी स्वार्थ समाया हुआ है। अब नए संबंध में चलना है जहाँ सिर्फ स्नेह और सम्मान का संबंध होगा। इस समय एक्टर सब हाजिर हैं, इनमें कोई फर्क नहीं पड़ सकता है। आत्मा तो अविनाशी है, है ना। बाबा कहते हु बहु कल पहले मुआफिक सारे एक्टर इस सेकंड पर हाजिर है, है ना। जैसे कल पहले पाठ बजा था हु बहु। आत्मा तो अविनाशी है, कितनी ढेर आत्माएं होंगी, उनका कभी विनाश नहीं होता, है ना। ये आत-, हम जो आत्माएं हैं, जितनी भी आत्माएं हैं, ना वो बढ़ती है ना घटती है ना विनाश होती, सदा इतनी आत्माएं इस विश्व नाटक में रहती हैं। इतनी करोड़ों आत्माओं को पहले तो वापस जाना है, तो शरीर छूटेंगे, है ना, तो इतनी करोड़ों आत्माएं वापस जाएंगी। आप सोचो दस लोगों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में कितनी मेहनत करनी होती। अब इतनी आत्माओं को दुख धाम से निकाल शांति धाम ले जाने बाबा आए हैं, कालों का काल महाकाल। बाकी शरीर तो सबके खत्म हो जाते हैं, इसलिए होलिका भी मनाते हैं। होलिका क्या, जल गया शरीर और आत्मा निकल गई, उसका प्रतीक। तुम जानते हो हम सो पूज्य थे, फिर पुजारी बने, अब फिर पूज्य बनते। होलिका की बात समझ में आई ना? होलिका में जैसे कहते हैं ना, उसके ऊपर चुनरी डल गई तो वो बच गया। तो ऐसे अभी जो आत्मा श्रीमत पर चलती है वो विनाश काल की आग से बच जाती और एकदम बिना सजाएं खाए परमधाम जाएगी।
तुम जानते हो हम सब पूज्य थे, फिर पुजारी बने, अब फिर पूज्य बनते हैं। अब हमारी बुद्धि में ये सारा खेल आ गया है। वहाँ ये नॉलेज नहीं होगी। सतयुग जाएंगे फिर ये आदि मध्य अंत का ज्ञान बुद्धि में नहीं होगा, ना ये शास्त्र आदि होंगे। वहाँ सच्चा ज्ञान भी नहीं और भक्ति का भी कोई शास्त्र नहीं, सब खत्म हो जाएंगे। जो योग युक्त होंगे, श्रीमत पर चलने वाले होंगे, वो सब कुछ देखेंगे, उनको दुख की भासना नहीं आएगी, वो जैसे साक्षी होकर देखेंगे कैसे अर्थक्वेक में सब खलास होता है। अखबारों में भी पढ़ता है कैसे गांव के गांव खत्म हो जाते हैं। तो ये सब आंखों के सामने होगा और फिर हम अपनी अंतिम सेवा करेंगे। हर आत्मा को उस समय परमात्मा के द्वारा जो अंजलि चाहिए सुख शांति की, उस समय देकर फिर अंत अंतःवाहक सेवा कर कर हम लौट जाएंगे। बॉम्बे पहले इतनी नहीं थी, समुद्र को सुखाया फिर समुद्र हो गया, हो जाएगा, है ना। समुद्र को सुखाकर बॉम्बे बनी, फिर सारा जलमय हो जाएगा, है ना, बस भारत खंड बचेगा। तो बाबा कहते कि ये मकान आदि सब कुछ नहीं रहेगा। सतयुग में मीठे पानी पर महल होंगे, है ना। सतयुग पर समुद्र खारे पानी के पास महल नहीं होंगे, मीठे पानी नदियों पर महल होंगे, है ना। यमुना के कंठे पर राजधानी होगी, खारे पानी पर होते नहीं, तो ये रहेंगे नहीं। ये जो सी साइड बीच साइड आजकल कहते हैं ना, ये सब नहीं रहेगा। एक ही उछल समुद्र की आई तो सब खत्म हो जाएंगे। बहुत उपद्रव होंगे, करोड़ों मनुष्य मरेंगे। अनाज कहाँ से आएगा? तो उस समय बाबा कहते सिर्फ नेचुरल कैलामिटी नहीं होगी, लेकिन उस समय फिर भूखमरी भी होगी, क्योंकि सारा यातायात बंद हो जाएगा, पानी विषाक्त हो जाएगा, भोजन नहीं मिलेगा। तो बाबा कहते हैं ऐसी सीन को देखने के लिए पूरी तैयारी करनी। इसीलिए बाबा कहते हैं योगी बनो, श्रीमत पर चलकर बल अभी से जमा करो। वो लोग भी समझते हैं आफतें आनी है। दुनिया में भी देखो क्लाइमेट चेंज की कॉन्फ्रेंस करते हैं और वैसे भी कहते हैं सारी खानियाँ ख़त्म हो रही हैं, तो हर एक को अटेंशन तो दिलाते हैं कि अभी तो आफतें आनी हैं। मनुष्य मरेंगे तो जो योग युक्त होंगे वो उस समय मौज में रहेंगे, क्योंकि हमें अनुभव होगा कि अब समय आ गया शांति धाम घर जाकर सुख धाम में आने का। मिरवा मौत मलूक का शिकार। बर्फ की बरसात पड़ने से ढेर मनुष्य मर जाते हैं। बहुत नेचुरल कैलामिटीज़ होंगी, तो नेचुरल कैलामिटी का ये भी एक स्वरूप रहेगा, बर्फ की बरसात।
ये सब खत्म हो जाएंगे। इनको कहा जाता है नेचुरल कैलामिटीज़, गॉडली कैलामिटीज़ नहीं कहेंगे। ये तो प्रकृति के पांचों तत्व अपना तांडव करेंगे, ये सब खत्म हो जाएंगे। कहते हैं ना शिव ने तांडव किया, शिव नहीं करते, प्रकृति आपे ही तांडव करती है। इनको कहा जाता है नेचुरल कैलामिटीज़, गॉडली कैलामिटीज़ नहीं कहेंगे। गॉड को दोष कैसे देंगे? ऐसे भी नहीं शंकर ने आंख खोली तो विनाश हो गया, नहीं, ये तो आपे ही, ये जो इतनी तमो प्रधानता के कारण प्रकृति हलचल में आएगी और तमो प्रधान आत्माएं भी अपने संस्कारों वश विनाश के निमित्त बनेंगी। ये सब है भक्ति मार्ग की बातें। मूसलों के लिए भी शास्त्रों में लिखा है कि मूसलों से अपने ही कुल का विनाश किया, तो ये मूसल क्या है? मिसाइल, आज के मिसाइल जो हैं। तुम जानते हो इन मिसाइल से कैसे विनाश करते हैं। तो सिर्फ प्राकृतिक आपदाएं नहीं होंगी, मनुष्य के विकार नहीं होंगे, लेकिन मनुष्य ने ये जो यंत्र बनाए हैं, ये मिसाइल्स आदि, एटॉमिक न्यूक्लियर एनर्जी, ये सारे भी विनाश का कारण बनेंगे। कैसे आग, गैस, जहर आदि सब उसमें पड़ते रहते हैं, है ना। और ये मिसाइल तो एक छोड़े तो जहरीली गैस छोड़ देते हैं, है ना। आजकल तो फिर कितने टाइप के बायो वेपन्स बन रहे हैं, तो सोचो विनाश कैसा होगा। हाँ, पूछते हो अपने को इतनी तैयारी है कि ऐसी सीन देख सके और बिल्कुल बाबा की याद में बाबा के साथ जा सके। बाप समझाते पिछाड़ी में सब फट से मर जाएं, कोई बच्चे आदि भी दुखी ना हो, इसलिए नेचुरल कैलामिटीज से झट मरेंगे। बाबा कहते ड्रामा में बच्चों के लिए ये भी नोंद है कि ज़्यादा कष्ट ना पाए, है ना। ये सब बना बनाया ड्रामा है। आत्मा तो अविनाशी है, कभी विनाश नहीं होती, लेकिन शरीर छूटे तो उसमें भी बहुत कष्ट ना हो। शरीर से लगाव है आत्मा का तो कष्ट होता है ना। तो बाबा कहते झट से छूट जाए, इसकी भी ड्रामा में नोंद है ना। छोटी बड़ी होती है शरीर, ये सब यहाँ खलास होंगे, एक भी शरीर नहीं रहेगा पुराना। बाकी आत्माएं सब स्वीट होम में चली जाएंगी। बाप कल्प कल्प आते हैं संगम युग पर, तुम भी इस पुरुषोत्तम संगम युग पर ही ऊंचे ते ऊंच बनते हो। वास्तव में श्री श्री शिव बाबा को और श्री इन देवताओं को कहा जाएगा, क्योंकि श्री श्री बनाने वाले को और रचना को कहेंगे श्री। आजकल तो देखो सबको श्री श्री कहते रहते हैं, है ना। मनुष्य अपनी देह अभिमान में झूठी महिमा कितनी करता है।
श्रीमती, श्री फलाना, अब श्री अर्थात तो श्रेष्ठ होता है ना, तो श्रेष्ठ का टाइटल कैसे रखा सकते जब इतने पतित हैं। अब श्रीमत तो एक बाप ही देते हैं, बाबा कहते श्रेष्ठ बन सकते हो लेकिन श्रीमत पर चलो तो। विकार में जाना क्या ये श्रीमत है? विकार में जाके कोई श्रेष्ठ बनेगा क्या? ये तो है ही भ्रष्टाचारी दुनिया, है ना, एक दूसरे को गिराने की ही मत देते हैं। इसीलिए आज बाबा ने क्या कहा, दलदल है, है ना, कि एक तरफ भक्ति भी कर रहे हैं, दान पुण्य भी कर रहे हैं, दूसरी तरफ विकारों में गोते भी खा रहे हैं, तो भ्रष्टाचारी दुनिया है। अब मीठे मीठे बच्चों को बाप कहते हैं मुझे याद करो तो खाद निकल जाए। गृहस्थ व्यवहार में रहते कमल कमल फूल समान पवित्र रहो, ये है श्रीमत। स्व को अब विश्व के आदि मध्य अंत के चक्र का ज्ञान हुआ है, परंतु ये अलंकार तुमको नहीं दे सकते। स्वदर्शन चक्रधारी तो हम बच्चे अभी बने हैं, लेकिन कब प्रदर्शन चक्र फिरने लगता पता नहीं। तो इसलिए अभी पुरुषार्थी स्वरूप को ये अलंकार नहीं दे सकते। आज तुम अपने को स्वदर्शन चक्रधारी समझते हो, कल माया थप्पड़ लगा दे तो ज्ञान ही उड़ जाए। इसीलिए तुम ब्राह्मणों की माला भी नहीं बन सकती। माया थप्पड़ लगाए बहुतों को गिरा देती है तो उनकी माला कैसे बनेगी, है ना, क्योंकि जो गिरते पड़ते रहे उनकी माला कैसे, माला में तो दाना फिक्स होना चाहिए ना। दशाएं बदलती रहती हैं, है ना। आज देखो तो बहुत अच्छा पूरा पवित्र ब्राह्मण जीवन, कल पता नहीं कैसे कर्म कैसे संकल्प चलाते हैं। रुद्र माला ठीक है, है ना, परमधाम में जब पहुंच जाएंगे तो अपने अपने स्थान पर पिरो जाएंगे। विष्णु की माला भी है, सतयुग में भी सबका पद फिक्स है। बाकी ब्राह्मणों की माला नहीं बन सकती क्योंकि रोज दशाएं बदलती हैं। तुम बच्चों को डायरेक्शंस देते हैं कि देह सहित देह के सब धर्म छोड़ माम एकम याद करो। यह है श्रीमत, श्रेष्ठ बनेंगे इस मत से। बाप तो निराकार है, उनका अपना शरीर तो है नहीं, और आई भी है इनकी वानप्रस्थ अवस्था में, अपना शरीर भी नहीं है, और जो शरीर लेते भी वो भी बूढ़ा तन है। जब साठ वर्ष की आयु हुई, वानप्रस्थ अवस्था में ही गुरु किया जाता है ना। मैं तो हूँ सतगुरु, परंतु गुप्त वेश में वो है भक्ति के गुरु, है ना। तो बाबा कहते हैं मैं सतगुरु भी साठ वर्ष में आकर इनको एडॉप्ट करता हूँ। मैं हूँ ज्ञान मार्ग का सतगुरु। प्रजापिता ब्रह्मा को देखो कितने ढेर बच्चे हैं।
बुद्धि हद से निकल बेहद में चली गई है। अब बाबा तो स्वयं को जब स्वमान आ गया कि मैं प्रजापिता ब्रह्मा हूँ, तो हरेक को, हरेक आत्मा को कैसे देखने लगे, ये तो बच्चा है, है ना। बाबा कभी, है ना, बाबा को कोई निंदा भी करता तो बाबा कहते बच्चा बाप को नहीं पहचानता, पर बाप तो बच्चे को पहचानता है। मुक्ति में जाकर फिर जीवन मुक्ति में आते हैं। तुम पहले आते हो, दूसरे पीछे आते हैं। हर एक को पहले सुख फिर दुख भोगना पड़ता है। ये भी कालचक्र का नियम है। ये वर्ल्ड ड्रामा है, तब तो कहते हैं अहो प्रभु तेरी लीला। तो लीला किसको कहते हैं? ड्रामा को। तुम्हारी बुद्धि ऊपर से नीचे तक चक्र लगाती रहती है। अब बुद्धि में सारा आदि मध्य अंत आ गया। तुम हो लाइट हाउस, रास्ता बताने वाले। तुम बाप के बच्चे हो ना। फादर कहते हैं मुझे याद करो तो तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे। ट्रेन में भी तुम समझा सकते हो। बेहद का बाप स्वर्ग का रचयिता है। भारत में स्वर्ग था, बाप आते हैं भारत में। शिव जयंती भी भारत में मनाई जाती है, परंतु कब होती है ये कोई नहीं जानते। ट्रेन में भी समझाओ, परम पिता है तो कभी तो बच्चे और बाप का मिलन होगा ना। तो जिस भारत में शिव जयंती मनाते हैं उसमें अभी पिता आए हुए हैं, परम पिता, और वर्षा दे रहे हैं। और वर्षा क्या है? स्वर्ग का वर्षा। तिथि तारीख दोनों ही नहीं है क्योंकि गर्भ से जन्म नहीं लेते। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो, तुम अशरीरी आए थे, पवित्र थे, फिर अशरीरी होकर जाएंगे। मामेकम याद करते रहो तो पाप कट जाएंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, लाइट हाउस बन सबको रास्ता बताना है। बुद्धि हद से निकाल बेहद में रखनी है। स्वदर्शन चक्रधारी बनना है। अब वापस घर जाना है, इसीलिए इस वानप्रस्थ अवस्था में सतो प्रधान बनने का पुरुषार्थ करना है। अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। वरदान है संबंध संपर्क में आते डायमंड बन, डायमंड को देखने वाले बेदाग डायमंड भव, है ना। दूसरे को डायमंड देखेंगे तो खुद दाग से बचे रहेंगे।
बाप दादा की श्रीमत है कि डायमंड बन डायमंड को देखो, चाहे कोई आत्मा काला कोयला एकदम तमोगुणी भी हो, लेकिन आपकी दृष्टि पड़ने से उसका कालापन कम हो जाए। आप तो डायमंड हो ना, आपकी चमक में चमक जाए, भले काला कोयला हो। अमृत वेले से रात तक जितनों के भी संबंध संपर्क में आओ, सिर्फ डायमंड बन डायमंड देखते रहो, है ना। आपकी लाइट से उसको भी चमकदार देखो। किसी भी विघ्न अथवा स्वभाव के वश डायमंड पर दाग ना लगे, है ना। उसका कालापन आपके अंदर ना आ जाए, आपके प्रकाश का असर उस पर हो। चाहे अनेक प्रकार की परिस्थितियों के विघ्न आए, लेकिन आप ऐसे पावरफुल बनो जो उसका प्रभाव ना पड़े। स्लोगन है, मन और बुद्धि को मन मत से सदा खाली रखने वाले ही आज्ञाकारी हैं, क्योंकि जिनकी मन और बुद्धि में मन मत होती है वो तो ईश्वरीय आज्ञा को भी मनमत के चश्मे से जब सुनते हैं तो उनको ईश्वरीय आज्ञा यथार्थ सुनाई नहीं देती, लेकिन उनके संस्कारों, उनकी मत के आधार से जो उल्टी बात उनकी समझ में आई हुई है वही सुनाई देती है। इसीलिए ईश्वरीय आज्ञा को यथार्थ सुनने के लिए भी पहले अपना चश्मा तो साफ करना पड़े, पहले मन मत से मन बुद्धि को फ्री करना पड़े। उसके लिए श्रीमत का पालन और बाबा की यथार्थ याद में रहना पड़े। अव्यक्ति साइलेंस द्वारा डबल लाइट फरिश्ता स्थिति का अनुभव करो। बाबा कहते जैसे अंतरिक्ष यान वाले ऊंचे होने के कारण सारी पृथ्वी के जहाँ के भी चित्र खींचना चाहे खींच सकते हैं, ऐसे साइलेंस की शक्ति से अंतर्मुखता की गुफा में बैठकर साइलेंस की गहरी अनुभूति करो। ये अनुभूति डबल लाइट फरिश्ता बना देगी। और ये जो डबल लाइट फरिश्ता स्थिति है, कैसी ऊंची स्थिति, तो वहाँ से जहाँ का भी फोटो खींचना हो, जहाँ भी बाबा की लाइट वाइट पहुँचानी हो, बहुत आसानी से पहुँचा सकेंगे। अच्छा, ओम शांति।